हेलो दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल में नए हैं तो सब्सक्राइब करें और बेल आइकन जरूर दबाएं और इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर करें। आज आप लोगों को बताने जा रहे हैं कि टेंथ और ट्वेल्थ का कंपार्टमेंटल का जो फॉर्म है वो कब से भरा जाएगा। ठीक है दोस्तों, देखिए दोस्तों, बताया जा रहा है मैट्रिक और इंटरमीडिएट की कंपार्टमेंटल परीक्षा के लिए ऑनलाइन आवेदन पाँच अगस्त से लिए जाएंगे। ठीक है दोस्तों, बताया जा रहा है कि पाँच अगस्त से लिया जाएगा। ठीक है दोस्तों, इनमें उन असफल छात्रों को मौका मिलेगा जो बोर्ड परीक्षा में कम से कम तीन विषय में फेल है, यानी वैसे असफल बच्चे जो तीन विषय में फेल हैं वही मैट्रिक के लिए मैट्रिक के लिए पाँच से पच्चीस अगस्त तक। ठीक है दोस्तों, मैट्रिक के लिए पाँच से पच्चीस अगस्त तक फॉर्म भरा जाएगा। वहीं इंटर के लिए छः अगस्त से छब्बीस अगस्त तक। ठीक है दोस्तों, आवेदन लिया जाएगा। विलंब शुल्क के साथ मैट्रिक का आवेदन 26 अगस्त से 5 सितंबर और इंटर का विलंब शुल्क के साथ 27 अगस्त से 5 सितंबर तक आवेदन लिया जाएगा। ठीक है दोस्तों, यहाँ ये भी बताया गया कि जो मतलब लेट हो तो विलंब शुल्क मतलब लेट से भरेगा फॉर्म वो है 26 अगस्त से 5 सितंबर तक मैट्रिक का, और वहीं इंटर का विलंब शुल्क होगा सत्ताईस अगस्त से पाँच सितंबर तक आवेदन लिया जाएगा। ठीक है दोस्तों, और बताया जा रहा है इंटर और इंटरमीडिएट कंपार्टमेंटल परीक्षा शुल्क अट्ठाईस अगस्त से लेकर आठ सितंबर तक बैंक में चालान के माध्यम से जमा किया जाएगा। स्कूल और महाविद महाविद्यालय सत्र दो हज़ार अठारह से बीस के पंजीयन के आधार पर दिए गए पासपोर्ट का उपयोग कर आवेदन भर सकते हैं। जेक ने बताया परीक्षा की तिथि बाद में घोषित किया जाएगा। ठीक है दोस्तों, फॉर्म तो भरा जाएगा, लेकिन बताया जा रहा है कि जो एग्ज़ाम का जो डेट है वो बाद में घोषित किया जाएगा। ठीक है दोस्तों, अगर आप इस वीडियो से वीडियो अच्छा लगे तो आप अपने दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर करें और कमेंट बॉक्स में कमेंट करें। जय हिंद, जय भारत।